साथियों, हमारी यहां सास्त्रों में बहुत बातें ऐसी होती हैं जो हर पल बहुत काम आती है हमारी यहां कहा गया है समानो मंत्रह, समीती समानी, समानमन सह चित्तम एशाम यानि हमारे विचार, हमारे संकल्प और हमारे रदय एग जूट होने चाहिए यही एग जूटता, यही संकल्प भारत को विजय स्री प्राप्त करने में मदद रूप होंगे वर्तमान परिष्थितियों में इस शक्ति का प्रभाव हम अपने चारों तरफ देख रहे हैं चाहे वो एक दिन का जनता करफ्यू हो या लंबे समय का लॉकडाउन का समय या प्रत्यग भारती तमाम उसके लिए उठा कर भी देश के साथ पूरी मजबूती से खड़ा है और वो खुद को भी बचाने के लिए काम कर रहा है देश को बचाने के लिए काम कर रहा है भारत जैसा इतना बड़ा देश 130 करोड़ लोकों का देश से लौकडाउन के समय भारत की जनता ने जिस तरह की मैचुरिटी दिखाई है गामभीर्य दिखाया है यह भूत पूर्व है हम भारत के कोटी-कोटी जनों का जितना नमन करें उतना कम है कोई कलपना नहीं कर सकता था कि इतने विशाल देश में लोग इस तरह का अनुशासन और सेवा भाव का पालन करेंगे साथियों कल भी हमने देखा रात को नौ बजे हम सब ने अनुभो किया है एक सो तीस करोड देश वासियों की सामुहिक शक्ति के उस एक विरांट रूप के हमने दर्सन किये अनुभूति की है हर वर्ग हर आयू के लोग अमीर हो गरीब हो पड़ा लिखा हो अनपड़ हो शहर का हो गाउं का हो सब ने मिलकर एक जुड़ता किस ताकत को उसका साख्षाटकार किया उसका बंदन किया कोरोना के खिलाब लड़ाई का अपना संकल्प और मजबूत किया और जो मूल भाव था मैं अकेला नहीं हूँ इस लड़ाई में मैं अकेला नहीं हूँ वेले घर में बैटा हूँ लेकिन पुरा द करने में नई ताकत देता है आपने खुद महसुस किया होगा गाउं दिहाद से लेकर कि बड़े शहरों तक असंख्य दियों ने प्रकाश ने कोरोना संकड के अंधिरे को उस हताश निराथा को दूर करने में एक-एक नागरी का हुसला बुलंद करने में मदद किये हैं 130 करोड देश वास्यों की महाशक्ति का महाप्रयास और उससे जन्मे महाप्रकाश ने देश वास्यों को लंबी लड़ाई के लिए तयार किया है और यह मैं समझदारी के साथ कहता हूँ यह लंबी लडाई है न ठकना है न हारना है लंबी लडाई के बावजुद भी जीतना है विजई होकर के निकलना है साथियों आज देश का लक्ष एक है मिशन एक है और संकल्प भी एक ही है कोरोना महामारी के खिलाप लडाई में विजई लडाई में जीत हमारे तो समस्कार है हमारे खून में हमारे रगों में है हमें तो यह की मंत्र सिखा गया है दल से बड़ा देश है और देश का मतलब है 130 करोड मेरे देश्वासी पूरी मानवजात के लिए भी 130 करोड देश्वासियों की जिंदिगी की रक्षा उनका कल्या मानवता की रक्षा का भी कारण बनता है और इसलिए देश के लिए इस कठीन घड़ी में भारतिय जनता पार्टी के सभी कार्यकरताओं पर राष्ट सेवा और मानव सेवा का दायत्व और भी जादा बढ़ जाता है झाल